हेलो फ्रेंड मैंने में शुबं सिंग अगें वेलकम यू इन दा मार्कमेट चैनल और आज एक और बार स्वागत है आपका मार्कमेट चैनल के अंदर तो टोड़े इस आलसो भी दा वेरी इंपोर्टेंट वीडियो आज हम लोग बात करेंगे कि कोई भी सर्विस को स्टार्ट करने से पहले हमको काफी सारी जो चीज होती हैं को ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर हम कोई भी सर्विस स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आज हम लोग 3 points के बारे में बात करने वाले हैं. सबसे पहले आज हम लोग बात करेंगे statement of objective, second हम लोग बात करेंगे marketing and operating assets and statements और third हम लोग बात करेंगे developing service and marketing operation. तो सबसे पहले हम लोग बात करते है statement of objectives. बहुत जादा important है, हमको यह समझना, we should try to understand कि हमार objective क्या है, कोई भी अगर हम service start करते हैं, तो objective को समझना बहुत जादा जरूरी है. जब हम objective को समझ जाते हैं, तो उसके बाद हम short analysis करना बहुत जादा जरूरी है. short analysis के अंदर strength, आपकी services की क्या रहेगी, weakness क्या है, opportunity क्या रहेगी और threats क्या है. short analysis करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, कोई भी new services को accomplish करने से पहले, start करने से पहले, तो इसका काफे ज़्यान रखें, अगर आप कोई service वाले business के अंदर हैं, या फिर अपनी कोई आप नई service का अगर बिजनस करना चाहते हैं, या फिर आपकी कोई नई consultancy है, तो इसका बहुत ज़्यादा जरूरी है, कि आप अपनी जो service है, उसका short analysis करिए, ये पहला point है, जिसके बारे में अज़ हम लोग बात करते हैं, सेकिन हम लोग बात करते हैं, marketing and operation assist statement, इसका मतलब क्या है, बहुत ज़्यादा जरूरी है, फिर्स्ट हम लोग ने short analysis कर लिया, strength, weakness, opportunity, threat के बारे में देख लिया, सेकिन हमको एक prototype बनाना बहुत ज़्यादा जरूरी है, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने एक consistent services की बात करे दी, कोई भी service अगर आप initially start करते हैं, तो उसको consistent रखना बहुत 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 ज़्यादा important है, तो consistent कब रहेगा जब आप एक prototype आप अपना बनाएंगे, एक service का prototype बनाएंगे, service prototype क्या होता है, कि कोई भी service अगर आप customer को, client को अगर आप provide कर रहे हैं, तो एक proper manner में होनी चाहिए, और जिस तरीके से आप उसको provide कर रहे हैं, वो हर तरीके से आप पहले एक prototype करिए कि वो same होनी चाहिए हर जगा पे, एक consistency उसके अंदर होनी चाहिए, उसके अंदर variation जादा नहीं होने चाहिए, एक customer है, उसको आपने एक service provide करी, ठीक है, आप एक consultancy है सपोज आपकी, आप उसको एक service provide कर रहे हैं, ठीक है, तो उसको consistent रखना बहुत जादा जरूरी है, एक example हम लोग लेते है, flip card का example हम लोग लेते हैं, ठीक है, अगर कोई भी product flip card deliver करता है अपने customer को अगर वो 5 days में एक product को deliver कर रहा है, हाँ वो place to place variant हो सकता है, लेकिन same place पे दो variations कभी उस product में नहीं आएगा, वो 5 दिन जो अपना product deliver कर रहा है एक customer को, और दूसरा customer भी अगर उसी place से उस product को order कर रहा है, तो 5 दिन ही होगा, उसके अंदर variation नहीं होगा, तो consistent रहना बहुत बह intensified करना चाहते हैं, अपने business को आप intensified करना चाहते हैं, in the business, in the service form, तो consistent करेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बाद में हम लोग बात करते हैं, developing service and marketing operation, साथ-साथ में आपको इसके चीज़ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इस पर दियान देना, कि आप जो services कर रहे है उसके अंदर आप क्या, जो innovation है, वो innovation आप किस तरीके से ला रहे हैं, कुछ services के अंदर आपको competitor को सबसे पहले mark out करना है, सबसे पहले आपको competitor का study करना है, फिर आपको अपनी services के अंदर कुछ innovations लाने हैं, कुछ customers को attract करने के लिए, आपको कुछ prototype तो बनाने ही पड़ेंगे कुछ coupon system बनाने पड़ेंगे, ताकि आपका जो customer है, वो आपसे attract हो, कुछ भी coupon code आप उसको provide कर सकते हैं, और different type of things हैं, आप उसको provide कर सकते हैं, तो बहुत जादा जरूरी है इन चीजों पर ध्यान देना, तो ये तीन चीजों के बारे में आज मैंने बात करी, ये तीन काफी वीडियो हम इसके उपर बनाएंगे, तब तक आप एक स्मार्क मैक चैनल को देख देजिए और लाइक कीजिए और सबस्क्राइब कीजिए